Hello Friends, जैसा कि आप जानते हैं मैं हूं नीरज कुमार और आप देख रहे हैं HashTag India. दोस्तों, आज के दिन Bluetooth speaker खरीदना बोले तो बहुत ही ज़्यादा दिमाग ख़राब। उसके ऊपर जितना पैसा आप लगा रहे हैं, क्या उसका जैसा स्पीकर आपको मिल पाता है? आपने जितना पैसा लगाया है उसका मज़ा आप ले पा रहे हैं? आपने जितना पैसा सोचा है क्या उसका फ़ायदा आपको मिलेगा? ये सारे ये सारे जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपके दिमाग में होते हैं कोई भी एक Bluetooth speaker खरीदने के टाइम पर। दोस्तों, मेरे जो दोस्त लोग हैं सभी JBL प्रेफर करते हैं। आशा करता हूँ आप मेरे दोस्त हैं और आप भी JBL प्रेफर करते होंगे। अगर नहीं करते हैं तो रीज़न मेरे को कमेंट में दे दीजिए कि मैं इसलिए JBL प्रेफर नहीं करता हूँ या फिर दूसरा कोई ब्रांड प्रेफर करता हूँ जो कि अपने सेगमेंट में बेहतरीन है और कम दाम में है और अच्छा परफॉर्मेंस हमको देता है। ये मुझे कमेंट में बता दीजिए। उसके अलावा दोस्तों मैं बता देता हूँ, हम हमारे टॉपिक के ऊपर रिटर्न बैक करते हैं। हमारा टॉपिक जो है, दो Bluetooth speaker आज मैं लेके आया हूँ जिनका side-by-side comparison मैं करके आपको दिखाने वाला हूँ। और YouTube के ऊपर मैंने दोनों Bluetooth स्पीकर्स की side-by-side comparison की वीडियोस भी देखी थी। दोस्तों, उसमें बहुत सारा आपको कन्फ्यूज़न क्रिएट कर देते हैं और आप तय नहीं कर पाते कि आपको कौन सा Bluetooth speaker ख़रीदना चाहिए। आपको वो लोग अच्छे से गाइड नहीं कर पाते हैं। और आपको तो पता ही है, मेरा चैनल इसीलिए जाना जाता है कि मैं हमेशा सच बताता हूँ, क्योंकि मुझे ब्रांड से पैसा नहीं मिलता है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दो Bluetooth speaker हैं, जिसमें पहला हमारे पास है JBL partybox 300 और दूसरा हमारे पास में है JBL boombox। तो ये दोनों स्पीकर्स का side-by-side comparison हम करने वाले हैं। इनकी जो कॉमन फीचर्स हैं वो लिस्ट आउट होंगी, इनके जो स्पेशल फीचर्स हैं वो लिस्ट आउट होंगी, और ये अपने आप में क्यों मशहूर JBLs माने जाते हैं वो लिस्ट आउट होंगे। तो ये तीन चीज़ लिस्ट आउट होंगी इस वीडियो के अंदर। आपको आपका कन्फ्यूज़न दूर करने के लिए आपको कौन सा Bluetooth speaker ख़रीदना चाहिए वो इस वीडियो में आपको पता लग जाएगा। उसके अलावा दोस्तों आपको मैं गाइड करूंगा कि इस Bluetooth speaker कैसे चूज़ करते हैं वीडियो के एंड में। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, जानते हैं इनका side-by-side comparison. दोस्तों ये है यहाँ पे अवेलेबल हमारे पास कुछ टेक्निकल डिटेल्स और JBL partybox 300, JBL boombox। अब इनके side-by-side comparison हम करेंगे। तो दोस्तों इनके जो पहले जो कॉमन फीचर्स हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। कॉमन फीचर्स कौन-कौन से हैं और इनमें कौन से ज़्यादा हैं तो वो भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले कॉमन फीचर आता है ब्रांड। तो दोस्तों दोनों ही JBL brand के हैं, मैन्युफैक्चर में आते हैं, दोनों ही हरमन मैन्युफैक्चर्ड हैं। और हम बात करें दोनों बैटरीज़ की तो दोनों लिथियम की बैटरी है, लिथियम आयन बैटरी है, पॉलीमर वाली।
और बात करें हम उसके बाद में इनके कंपेटेबल डिवाइसेस की, तो दोनों के दोनों audio player, laptop, mobile and tablet सारे कंपेटेबल डिवाइस हैं। दोस्तों बात करें हम अभी, ये थे इसके कॉमन फीचर्स। अभी दोस्तों हम डिस्कस, मैं आपको बताता हूँ कंपैरिजन में कि इनके फीचर्स और डिफरेंस क्या है। JBL partybox 300 2018 में लॉन्च हुआ था, जबकि JBL boombox 2017 में लॉन्च हुआ था। JBL partybox 300 दस हज़ार एम एच की बैटरी का मिलता है और वहीं आपको JBL boombox बीस हज़ार एम एच की बैटरी का मिलता है। तो आप इतना लॉजिक लगा लीजिए, दस हज़ार की, दस हज़ार एम एच की बैटरी आपको कितना बैकअप देती है। आपके पास पावर बैंक भी होगा नॉर्मली, आपके पास आपने दस हज़ार एम एच बैटरी का तो सोचे रखा होगा कि कितना ये बैकअप देती है, और बीस हज़ार एम एच की जो बैटरी है वो कितना आपको बैकअप देगी। तो दोस्तों ये दोनों, ये बैटरीज का डिफरेंट है। उसके बाद में स्पेशल फीचर्स की बात करें तो जो JBL partybox है 300 वो सब वूफर उसके अंदर लगा हुआ होता है, उसका स्पेशल फीचर सब वूफर है। और जहां हम बात करें JBL boombox की, तो ये वाटरप्रूफ है, कंप्लीट वाटरप्रूफ JBL woofer है। और इनके ड्राइवर्स की बात करें तो JBL partybox 300 के अंदर 240 Watts के ड्राइवर्स लगे हुए हैं, जहां JBL boombox के अंदर सिर्फ 60 Watts के ड्राइवर लगे हुए हैं। और इनका ऑडियो वेटेज है जो JBL partybox 300 का है 120 और JBL boombox का है 60 Watts. बैटरी एवरेज लाइफ की अगर हम बात करें तो JBL partybox की जो बैटरी एवरेज लाइफ है आपको 15 टू 18 आवर्स कंटिन्यूसली म्यूज़िक मिलेगी। आप लगातार 15 से 18 घंटा म्यूज़िक एंजॉय कर सकते हैं फुल वॉल्यूम के ऊपर। जहां बात करें हम JBL boombox की, वहां आपको 22 से 25 घंटे आपको मिल जाते हैं कंटिन्यूसली, उससे भी ज़्यादा मिल जाते हैं। ये एवरेज जो लाइफ है वो है 22 से 25 घंटे कंटिन्यूसली म्यूज़िक का आनंद आप उठा सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो JBL partybox के अंदर आपको वायरलेस, ब्लूटूथ और USB के ऑप्शन मिलेंगे, जहां JBL boombox के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ ब्लूटूथ का ऑप्शन ही मिलेगा। दोनों के वेट की बात करें तो 15.8 किलो का JBL party boombox है और 5.25 किलो का JBL boombox है। तो दोस्तों इसके अंदर डिफरेंस क्या है, जो हमारा JBL partybox 300 है वो आ, उसकी कनेक्टिविटी वायरलेस भी से भी कर सकते हैं, USB से भी कर सकते हैं। ब्लूटूथ का ऑप्शन जो रेगुलर है वो रेगुलर है, और JBL boombox के अंदर सिर्फ कनेक्टिविटी आपकी ब्लूटूथ की रह जाती है।
आ, बात करें हम बैटरी की तो दस हज़ार एम एच की बैटरी JBL के अंदर है, JBL partybox के अंदर है और बीस हज़ार की बैटरी JBL boombox के अंदर है अंदर है। तो यहाँ एक पॉइंट JBL boombox को मिल जाता है और कनेक्टिविटी के अंदर एक पॉइंट JBL partybox को मिल जाता है। यहाँ हम बात करें स्पीकर्स की तो 240 Watts के स्पीकर JBL partybox को मिलते हैं और 60 Watts के स्पीकर JBL boombox को मिलते हैं। तो यहाँ फिर से एक पॉइंट चला जाता है JBL partybox को और JBL boombox को चला जाता है, उसका कुछ पॉइंट नहीं जाता है। दोस्तों ये comparison था, side-by-side comparison. इनके प्राइजेस भी मैंने नीचे लिखे हुए हैं, हालांकि आपके मार्केट से डिफ़र भी हो सकते हैं, मैंने अमेज़न से निकाल के दिए हुए हैं। अगर आपको ये दोनों स्पीकर्स ख़रीदने हैं तो मैंने मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर दोनों JBL के जो लिंक है, अमेज़न लिंक, बाई लिंक, वो मैंने डाला हुआ है, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। और दोनों अपने आप में बहुत ही बेहतरीन JBL speaker हैं। Side-by-side comparison, एक एक comparison मैंने इनका आपको दी, दिया हुआ है। दोस्तों यही कंपैरिजन्स आते हैं, मेन चीज़ आती है battery, brand, features and output of speakers, यही आपको देखना चाहिए। उसके अलावा मुझे नहीं लगता कुछ और देखना चाहिए। तो दोस्तों आपने side-by-side comparison तो देखा ही होगा और क्यों ये दोनों के दोनों Bluetooth speaker आपके लिए फ़ायदेमंद हैं और ये जो वीडियो है आपके लिए कितना सॉल्यूशन लेके आती है ये मुझे आप कमेंट में बता दीजिए। तो दोस्तों बात आते हैं हम आ, बता बात आते हैं कि आपको कौन सा Bluetooth speaker चूज़ करना चाहिए। दोस्तों दो रीज़न होते हैं। रीज़न नंबर वन, आप कितना यूज़ करते हैं, कितना सुनते हैं उसको, कितना मज़ा लेना चाहते हैं उस स्पीकर के, तो उसके हिसाब से आप चूज़ कर सकते हैं। आपके पास बजट अच्छा खासा है, आप एक सेंट्रलाइज स्पीकर रखना चाहते हैं इंडोर के लिए, आउटडोर के लिए, पार्टीज़ के लिए, घर के लिए, तो बेशक आप partybox 300 यूज़ कर सकते हैं क्योंकि बहुत बेहतरीन Bluetooth speaker है, अपने सेगमेंट में बहुत ही बढ़िया Bluetooth speaker है। हालांकि इन दोनों Bluetooth speaker की हम comparison नहीं कर सकते हैं, मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे थे तो मैंने इनका comparison किया है आपका डाउट क्लियर करने के लिए कि ये कंपैरिजन्स के लिए नहीं है, लेकिन उसे भी ज़्यादा बहुत काम के लिए बने हैं ये दोनों के दोनों Bluetooth speaker. तो दोस्तों सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं दूसरे स्पीकर के लिए कि अगर आप रेयरली यूज़ करते हैं लेकिन आपको साउंड म्यूज़िक बहुत पसंद है, आप गाने सुनना चाहते हैं अच्छे डिवाइस के ऊपर, अच्छे साउंड के ऊपर, अच्छे साउंड क्वालिटी आप सुनना चाहते हैं, तो दोस्तों JBL boombox आपके लिए बहुत ही बेहतरीन है, वाटरप्रूफ है, बहुत बढ़िया है, आप बारिश में भी इसका मज़ा उठा सकते हैं। तो दोस्तों ये थे दोनों के दोनों स्पीकर, आपको कौन सा चूज़ करना है वो आप देखिए अपने बजट और आपके चॉइस और आपके यूज़ के हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको कोई दूसरे Bluetooth speakers में इंटरेस्ट है या फिर कम पैसे वाले Bluetooth speakers में इंटरेस्ट है, मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूँगा कि आपको कौन सा Bluetooth speaker लेना चाहिए। तो उस चीज़ में मैं आपको बहुत ही हेल्प कर कर सकता हूँ, आपको सजेशन दे सकता हूँ, आपके डाउट्स क्लियर कर सकता हूँ। ये चीज़ आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप ख़रीदिए JBL और मुझे कमेंट कीजिए कि आपने कौन सा JBL ख़रीदा है। और मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।